Welcome to LearningMitram. आज हम क्लास नाइन्थ की NCERT के बुक का एक्सरसाइज फाइव के क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने इसकी थ्योरी दो पार्ट में देख ली है। जिन लोगों ने इसकी थ्योरी नहीं देखी है पहले वे इसकी थ्योरी देख ले ताकि आपको क्वेश्चन आंसर आसानी से समझ में आ सके। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो चलिए आप शुरू करते हैं। आधुनिक विश्व में चरवाहे, जिसकी थ्योरी हमने देख ली थी, आज हम क्वेश्चन आंसर देखेंगे। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो कह रहा है कि स्पष्ट कीजिए कि घुमंतु समुदायों को बार बार एक जगह से दूसरी जगह जाना क्यों पड़ता था और इस निरंतर आवागमन से पर्यावरण को क्या लाभ था। तो इसे हम समझेंगे, ये जो घुमंतु समुदाय थे वो खाना बदोश हुआ करते थे, उनको खाना बदोश भी कहा जाता था। इसका अर्थ है कि वो किसी एक स्थान या दूसरे स्थान पे हमेशा पलायन करते रहते थे, एक स्थान पे वो नहीं रहते थे। इसका बहुत सारा कारण था, वो अपने पशुओं के साथ जो है चारे की तलाश में एक स्थान से दूसरे स्थान पलायन करते थे ताकि जो है पशुओं को किसी भी तरीके से चारागाह में कोई भी दिक्कतें नहीं आए। और दूसरी बात क्या थी कि इन लोगों के बीच में बहुत सारी ऐसी धारणाएँ थी, मतलब धार्मिक धारणाएँ थी, पौराणिक धारणाएँ थी, जिसके कारण ये एक ही स्थान पर रहना पसंद नहीं करते थे या एक ही स्थान पर अगर रह रहे हैं तो वहाँ पे खेती करना जो है ये अच्छा नहीं समझते थे। जैसे ज़मीन में कुदाल वगैरह लगाना ये पाप समझते थे। तो इस तरीके के बहुत सारे विचार थे जिनके कारण ये एक स्थान से दूसरे स्थानों पर हमेशा पलायन करते थे भोजन की तलाश में और अपने मवेशियों के साथ जो है चारागाह की तलाश में जो है एक स्थान से दूसरे स्थान जाते थे। इसलिए उन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान जाना पड़ता था और हमेशा नए नए क्षेत्रों में रहना पड़ता था। इसके आगे कि इस निरंतर आवागमन से पर्यावरण को क्या लाभ था, मतलब चरवाहों के जो एक स्थान से दूसरे स्थान ये चले जाते थे तो फिर इन्हें मतलब इससे प्रकृति को क्या लाभ होना था। इससे प्रकृति को बहुत सारे लाभ थे। चरवाहों का ऐसा मानना था कि मान लीजिए कि वो किसी एक स्थान पे अपने पशुओं को चरा रहे हैं तो उससे अतिचारण हो जाता था। अतिचारण का मतलब है जो पशु होते हैं वो क्या करते हैं, ज़मीन में जो पहली परत उपजाऊ होती है उसको चर जाते थे। तो अगर हमेशा यहाँ पे वो चराएंगे अपने पशु को तो उससे क्या हो जाएगा कि अतिचारण हो जाएगा, मतलब भूमि की उर्वरता शक्ति जो है वो क्षीण हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। तो इसीलिए ये एक स्थान से दूसरे स्थान जाया करते थे ताकि जो है जिस जगह पहले मवेशियों को चराया गया है वहाँ पे फिर वर्षा होगी, फिर से वो हरा भरा हो जाएगा। तो अतिचारण के लिए ये क्या करते थे, एक स्थान से दूसरे स्थान रहते थे ताकि जो है वो इलाका जहाँ ये छोड़ कर गए हैं वो हरा भरा हो जाए। उसके बाद है कि यह विभिन्न क्षेत्रों की चरगाहों के प्रभावशाली प्रयोग में सहायता करता था। अब जैसे कि चरवाहे एक स्थान से दूसरे स्थान को छोड़कर चले गए तो उस समय जो है कोई भी व्यक्ति की उस भूमि का उपयोग कर सकता था। तीसरा है यह खाना बदोश कबीलों को बहुत से काम जैसे कि खेती, व्यापार एवं पशुपालन करने का अवसर प्रदान करता था। मान लीजिए कि अगर चारागाह के लिए चरवाहों ने एक स्थान को छोड़ दिया तो वह स्थान जो है अब उसका प्रयोग आदिवासी किया करते थे, खेती के लिए किया करते थे या फिर रहने के लिए किया करते थे। तो ये सब का फ़ायदा जो है आदिवासियों को मिलता था। उनके पशु मृदा के खाद उपलब्ध कराने में सहायता करते थे। बड़ी मात्रा में उनके पास पशु होते थे जो बड़ी मात्रा में क्या करते थे, चरवाहे के पशु जो है वो चारा खाने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान जो जाया करते थे, जिस स्थान पर रहते थे तो बहुत संख्या में थे, तो उनसे जो है काफ़ी ज़्यादा जो है उन्हें खाद प्राप्त होता था। तो ये इनके फ़ायदे थे जिससे कि प्रकृति के साथ ये चरवाहे जुड़े हुए भी थे और प्रकृति को भी जो है लाभ पहुंचा रहे थे। दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, इसके बारे में चर्चा कीजिए कि औपनिवेशिक सरकार ने निम्नलिखित कानून क्यों बनाए, यह भी बताइए कि इन कानूनों से चरवाहों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा। हमने जब चैप्टर देखा था तो चैप्टर के अंतर्गत हमने पढ़ा था भारत के बारे में कि भारत के चरवाहों के लिए जो औपनिवेशिक सरकार की नीति थी उससे उनके जीवन में काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। वन नीति नियम बन जाने के कारण जो है चरवाहों की ज़मीन छीन ली गई थी, इससे उनके पशुचारण में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आती थी। ज़मीन छीन लिए जाने के बाद जो है उन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पलायन भी नहीं करने दिया जाता था, उस पर भी पाबंदी लगा दी जाती थी। तीसरा कारण क्या था कि जो औपनिवेशिक सरकार थे वो उनके वेशभूषा और एक स्थान से दूसरे स्थान पलायन करने के कारण उन्हें आतंकवादी समझते थे। ये सभी कारण थे जो औपनिवेशिक सरकार की नीतियों के कारण जो है उन पर काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। अब यहाँ जो पॉइंट दिया हुआ है उसे हम समझेंगे। प्रतिभूमि नियमावली, उसके बाद है वन अधिनियम, अपराधी जनजाति अधिनियम और चराई कर। ये सारे ऐसे पॉइंट थे कि प्रतिभूमि वाली नियमावली क्या थी कि सरकार ने ऐसे नियम बना दिए थे जिसके कारण जो है चरवाहों से उनकी ज़मीन तो छीन ही ली गई थी, उसके अलावा जो है बढ़ती हुई जनसंख्या के कारण और अपने मुनाफे को कमाते हुए देखते हुए जो है अंग्रेजी सरकार ने क्या किया था, चरवाहों से ज़मीन छीन लिए जाने के बाद उस पर विभिन्न तरीके के व्यापार, व्यवसाय और खेती करने शुरू कर दिए थे, जिससे उन चरवाहों की ज़मीन छीन गई थी और प्रतिभूमि नियमावली के कारण जो है चरवाहों को अपने हाथ ज़मीन से हाथ धोना पड़ा था और ये केवल अपने फ़ायदे के लिए जो है औपनिवेशिक सरकार इस्तेमाल कर रहे थे। तो हम क्या देखते हैं कि प्रति नियमावली के कारण जो है सरकार के नियमों के कारण चरवाहों को नुकसान सहना पड़ा, उनका ज़मीन भी उनसे छीन लिया गया था, उन पर पाबंदी भी लगा दी गई थी। दूसरा है वन अधिनियम। वन अधिनियम के अंतर्गत जो है सरकार ने इसे बनाया था और जितने भी चारागाह के लिए जो मवेशी को ले जाया करते थे चरवाहे, उन पर प्रतिबंध लगा दिया गया था कि वो वन अधिनियम में इस ज़मीन का इस्तेमाल जो है वो नहीं कर सकते हैं। आप ज़मीन का इस्तेमाल नहीं कर सकते, वो चरवाहे जाते कहाँ, तो इस कारण चरवाहों के जीवन में काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। वन अधिनियम के तहत भी जो उन्हें अपनी ज़मीन थी वो छोड़कर जानी थी या फिर सरकार को सौंप देनी थी। वन अधिनियम के अंतर्गत ही जो है अब चरवाहे एक स्थान से दूसरे स्थान जो है वो चरगाहों के लिए नहीं जा सकते थे। उसके बाद है तीसरा अपराधी जनजाति अधिनियम। इसके अंतर्गत जो है हमने आपको बताया कि जिस तरीके से उनका वेशभूषा हुआ करता था और एक स्थान से दूसरे स्थान पलायन करते थे, वैसे में जो औपनिवेशिक सरकार थी उन्हें अपराधी की दृष्टि से देखा करती थी और अभी और अपराधी जनजाति अधिनियम बना दिया गया कि ये जो है उस स्थान में वापस से प्रवेश नहीं कर सकते हैं जहाँ ये थे।
इससे सरकार को फ़ायदा भी हुआ हुआ जाना था, क्योंकि सरकार ने इनकी ज़मीनों का इस्तेमाल बहुत बड़े पैमाने पर करना शुरू कर दिया था, जैसे कि पार्क बनाना, फैक्ट्री खोलना, खेती करना, ये सारी चीज़ें सरकार अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते थे। उसके बाद चराई कर, अब चरवाहे तो अपना जीवन किसी भी तरीके से व्यतीत करेंगे ही। अब उन्हें अगर एक स्थान से दूसरे स्थान जाना है तो उन्हें औपनिवेशिक सरकार को पशुओं के हिसाब से चर देना होता था, चराई कर देना होता था। चराई कर क्या था कि जिस जगह पे भी मवेशी चरने जाएंगे उसका टैक्स देना होगा उन्हें। तो ये सारे औपनिवेशिक सरकार के नियम थे जिनका जो है काफ़ी ज़्यादा प्रभाव चरवाहों पर पड़ा मुख्य रूप से, और इसके कारण उनके जानवरों की संख्या भी काफ़ी ज़्यादा कम हो गई थी और इतनी कम हो गई थी कि जितना उनके पास पहले होते थे मवेशी अब काफ़ी ज़्यादा कम हो गए, भूखमरी की स्थिति हो गई थी उनकी, चरवाहों की भी और चरवाहे के मवेशियों की भी। अब हमने ये जान लिया तो हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं तीसरा क्वेश्चन क्या है कि मसाई समुदाय के चारागाह उनसे क्यों छीन लिए गए थे, कारण बताएं। अब मसू-, मसाई समुदाय जो है ये सबसे पहले कहाँ थी, तो हमने चैप्टर के अंतर्गत देखा था कि अफ्रीका में जो चरवाहों का समूह था उसे मसाई समूह कहा गया था। अफ्रीका में औपनिवेशिक शासन स्थापित हो जाने के कारण जो है मसाई समुदाय के चरगाह उनसे छीन लिए गए थे और अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं तथा बंदिशों से उनकी चरवाहे व व्यापारिक दोनों ही गतिविधियों को बुरी तरह प्रभावित किया था। मसाई समुदाय के अधिक, अधिकतर चारागाह उस समय छीन लिए गए जब यूरोपीय साम्राज्यवादी शक्तियों ने अफ्रीका को 1885 में विभिन्न उपनिवेशों में बांट दिया और श्वेतों के लिए बस्तियां बनाने के लिए मसाई लोगों की सर्वश्रेष्ठ चरगाहों को छीन लिया गया और मसाई लोगों को दक्षिणी केनिया और उत्तर तंजानिया जैसे छोटे क्षेत्रों में धकेल दिया गया। उन्होंने अपनी चरगाहों का लगभग 60% भाग खो दिया था। औपनिवेशिक सरकार ने उनके आवागमन पर विभिन्न बंदिशें लगाना प्रारंभ कर दिया। चरवाहों को भी विशेष आरक्षित स्थानों पर रहने के लिए बाध्य किया गया। विशेष परमिट से के बिना उन्हें इन सीमाओं से बाहर निकलने की अनुमति नहीं दी गई थी। जिस तरीके से भारत में औपनिवेशिक सरकार का नियम लागू हुआ था उस तरीके से दक्षिण अफ्रीका में भी लागू हुआ था। कारण यह कि वहाँ पे श्वेत और अश्वेत दो भाग में बट गए थे, मतलब जो गोरे लोग थे उनका अपना जगह होता था और जो अश्वेत लोग थे उनका अपना जगह होता था। तो इस कारण जो है बहुत सारी ज़मीन चरगाहों की छीन ली गई थी ताकि उसे श्वेतों की भूमि बना दिया जाए। तो इनका प्रभाव चरवाहों पर पड़ा, उन पर पूरी तरीके से बंदिश लगा दी गई, उन्हें अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी पार नहीं करने दिया जाता था, जिस कारण उनकी स्थिति जो है अत्यंत खराब हो गई थी। एक डाटा है जिसके अनुसार यह कहा गया है कि चरवाहों के पास अपनी 60% भूमि थी, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं पर जब पाबंदी लग गई तो इनसे यह 60% भूमि इनकी छीन ली गई थी। बहुत ज़्यादा मात्रा में जो है इनसे ज़मीनें छीन ली गई थी और उन्हें बेदखल कर दिया गया था, क्योंकि मसाई लोग जो एक निश्चित क्षेत्र में सीमित कर दिए गए थे और इसलिए सर्वश्रेष्ठ चरागाहों से कट गए थे और ऐसी अर्धशुष्क पट्टी में रहने पर मजबूर कर दिया गया था जहाँ सूखे की आकांक्षा, आशंका हमेशा रहती थी। कारण यह कि मसाई लोग जो है या फिर कोई भी चरवाहा है वो समर सीजन में एक स्थान से दूसरे स्थानों को छोड़ देते थे ताकि गर्मी में उन स्थानों को छोड़े तो वर्षा के बाद वो स्थान हरी भरी फिर से हो जाए। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय सरकारों की पाबंदियों के अनुसार जो है चरगाहों को एक ही क्षेत्र में सीमित कर दिया गया था, उन्हें बाहर नहीं जाने दिया जा रहा था। इससे उनकी स्थिति बहुत अच्छी नहीं रह गई थी। दूसरा चरवाहे घूम घूम कर एक स्थान से दूसरे स्थान जाते थे, अपना एक ही स्थान पर उन्हें रहना पड़ता था, इसलिए भी उनकी स्थिति बहुत ख़राब थी।
जो इलाका उनका था वो उनसे छीन लिया गया, उनको केनिया और तंजानिया में भेज दिया गया, छोटे से इलाकों में। तो समु चरवाहों के समुदाय पर काफ़ी ज़्यादा व्यापक प्रभाव पड़ा इन सब चीज़ों का। मसाई लोगों के रेवड़े चराने के विशाल क्षेत्रों को शिकारगाह बना दिया गया। कीनिया में मसाई मारा व सांबुर नेशनल पार्क और तंजानिया में सेरेनोटी पार्क इन आरक्षित जंगलों में चरवाहों का आना मना था। वे इलाकों में न तो शिकार कर सकते थे और न ही अपने जानवरों को चरा सकते थे। चौदह हज़ार सात सौ साठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला सेरेनगेटी नेशनल पार्क भी मसाइयों के चरगाहों पर कब्जा करके बनाया गया था। अब यहाँ पे एक जानने लायक बात क्या है कि औपनिवेशिक सरकार भारत में भी ज़मीन चरगाहों की छीन रही थी और अफ्रीका में अंतर्राष्ट्रीय सरकारों ने किस तरीके से चरगाहों पर पाबंदी लगा दी थी। उनकी काफ़ी ज़्यादा बड़ी ज़मीन थी। इसका एग्जाम्पल एक बहुत अच्छे तरीके से लिया जा सकता है कि चरवाहों की ज़मीन चौदह हज़ार सात सौ साठ वर्ग किलोमीटर पर बड़े से विशाल मैदान पर जो है एक पार्क बनाया गया था। इसको सेरेनगेटी पार्क के नाम से जाना जाता था। उसके अलावा भी एक पार्क था साम्बुरु नेशनल पार्क। ये दोनों पार्क जो है सरकार ने चरवाहों की ज़मीन उनसे छीन कर बनाई थी। इसके अलावा जो भी बच गया था उन पर वह शिकार किया करते थे। तो कुल मिलाकर चरवाहों को यहाँ पे आने भी नहीं दिया जाता था, जिससे उनकी स्थिति काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई थी और चरगाहों की ज़मीनों पर भारी मात्रा में कब्जा किया गया था। अब जानेंगे चौथे क्वेश्चन को। आधुनिक विश्व ने भारत और पूर्वी अफ्रीकी चरवाहे समुदायों के जीवन में जिन परिवर्तनों को जन्म दिया उनमें समानताएं क्या थी? ऐसे दो परिवर्तनों के बारे में लिखिए जो भारतीय चरवाहों और मसाई गडेरियों दोनों के बीच समान रूप से मौजूद थे। तो हमने तो अभी अफ्रीका और भारतीय चरवाहों के समूह के बारे में बहुत सारी चीज़ें जानी। दोनों में बहुत सारी सिमिलरिटी थी। सिमिलरिटी कहने का मतलब समान था। दोनों किससे ज़मीन छीन ली गई थी, औपनिवेशिक सरकार ने ज़मीनें छीनी थी केवल अपने फ़ायदे के लिए, उन्हें बाहर जाने पर जो है पाबंदी लगा दी गई थी। ये ऐसे बहुत सारे पॉइंट जिन्हें अपने आपको देखने को मिलेंगे। अब हम चलते हैं, देखिए, क्योंकि भारत और पूर्वी अफ्रीका दोनों ही यूरोपीय साम्राज्यवादी ताकतों के अधीन थे, इसलिए उनके शोषण का तरीका एक ही जैसा था। मतलब दोनों, जैसे कि अफ्रीका पे और भारत पे, इन दोनों चरवाहों के समुदाय पे जो शासन करने वाले व्यक्ति थे वो यूरोप के ही थे, तो उनकी मानसिक क्षमता भी वैसे ही होगी। तो दोनों पर शासन करने का जो तरीका था वो बिल्कुल एक सा था। पहला है, भारत और पूर्वी अफ्रीका के चरवाहों का समुदाय खाना बदोश था और उन पर शासन करने वालों के लिए औपनिवेशिक शक्तियाँ उन्हें अत्यधिक संदेह की दृष्टि से देखती थी और यह उनके लिए अधिक पतन का कारण बना। मतलब भारत और अफ्रीका में जो भी औपनिवेशिक सरकार की नीति बनाई गई थी, अब चरवाहे तो एक स्थान से दूसरे स्थान पलायन करते थे, तो उनका रंग रूप देखकर और उनकी गतिविधियाँ देखकर ये समझते थे औपनिवेशिक सरकार की ये क्या है, अपराधी किस्म के व्यक्ति हैं, इसीलिए उन्हें हमेशा संदेह की दृष्टि से देखा जाता था, ये हम पे कभी भी आक्रमण वगैरह कर सकते हैं। तो शासन के फलस्वरूप उन्होंने क्या किया, उनसे उनकी ज़मीन छीनना इनको आसानी आसान हो गया और चरवाहों का शीघ्र अतिशीघ्र पतन हो गया।
दूसरा पॉइंट है, दोनों स्थानों के चरवाहे समुदाय अपनी अपनी चरगाह कृषि भूमि को तरजीह दिए जाने के कारण खो बैठे थे। भारत में चरगाहों को खेती की ज़मीन में तब्दील किए जाने के लिए कुछ चुनिंदा लोगों को दिया गया था। जो ज़मीन इस प्रकार छीनी गई थी वे अधिकतर चरवाहों की थी। ऐसे बदलाव चरवाहों के पतन एवं चरवाहों के लिए बहुत सी समस्याओं का कारण बन गए। इस अफ्रीका में भी मसाई लोगों की चरवाहे श्वेत बस्ती बसाने वाले लोग उनसे छीन लिए गए और उन्हें खेती की ज़मीन बढ़ाने के लिए स्थानीय किसान समुदाय को हस्तांतरित कर दिया गया। इसका कहने का अर्थ है कि भारतीय समुदाय और अफ्रीकी समुदाय में जो भी चरवाहे थे वो जब एक स्थान से दूसरे स्थान जाते थे तो अपनी ज़मीन को पीछे छोड़ के जाते थे, किसी के भरोसे नहीं, ऐसे व्यक्तियों के लिए छोड़ देते थे जो उन पर खेती वगैरह कर सके। तो इसका फ़ायदा काफ़ी ज़्यादा अंग, अंग्रेजी औपनिवेशिक सरकारों ने उठाया था। जब वो लोग नहीं रहते थे तो उनकी ज़मीनों पर कब्जा करना उनको आसान होता था। इस तरीके से भारतीय चरवाहे समुदायों पर भी किए गए थे और मसाई समुदाय जो कि अफ्रीका के रहने वाले थे उनकी ज़मीनों को छीन कर जो है उस पर श्वेतों की बस्ती बसा दी गई थी। उसके बाद तीसरा पॉइंट है कि भारत और अफ्रीका दोनों में ही जंगलों को यूरोपीय शासकों द्वारा आरक्षित किए गए थे और चरवाहों का इन जंगलों में प्रवेश निषेध कर दिया गया था। ये आरक्षित जंगल इन दोनों देशों में अधिकतर उन क्षेत्रों में जो तो पारंपरिक रूप से खाना बदोश चरवाहों के चारागाह थे। अब जंगल जब ये लोग छोड़ दिया करते थे एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के समय में, तो सरकार ने वन प्रबंधन अधिनियम बना दिया। उसके तहत जो है चरवाहों को वहाँ पर प्रवेश करने का भी अधिकार नहीं दिया जाता था। वहाँ पर वन नियम अधिनियम नीति बना दी गई जिससे चरगाहें जो है वापस अपनी जगह पर नहीं लौट कर आ सके। इसके कारण भारतीय समुदाय के चरवाहे और अफ्रीकी समुदाय के चरवाहों को अपनी अपनी ज़मीन जो है वो एक तरीके से खो देनी पड़ी, क्योंकि इस पर जो है अब सरकार का अधिकार हो गया था, क्योंकि उसने औपनिवेशिक नियम बना दिए गए थे। अब वैसे लोग इसके शिकार हुए जो पूर्ण रूप से खाना बदोश थे, जिन्हें मतलब उतना ज़्यादा ज्ञान नहीं था ज़मीन वगैरह का, बस वो समझते थे कि ये स्थान है, ये इलाका मेरा है। उनसे आसानी हो गई उनको छीनने में और चरगाहें जो है अपने जीव ज़मीन से जो है आ, मतलब अब उनका ज़मीन तो उनके पास रहा नहीं, तो इससे उन्हें काफ़ी ज़्यादा खालीपन भी महसूस होता हुआ करता था और वो एक स्थान पे अब सिमट के रह गए थे। जो चरवाहे एक स्थान से दूसरे स्थान जाया करते थे, अब उनके पास ऐसे अधिकार भी नहीं था और उन्हें जाने भी नहीं दिया जाता था। इस प्रकार दोनों ही मामलों में औपनिवेशिक शासकों की खेती बाड़ी को काफ़ी ज़्यादा प्रोत्साहित किया और अंततः चरवाहों के चरगाहों के पतन का कारण बनी। और आपने देखा भी था कि चरवाहों के पतन के बाद जो अब चरवाहे पुरानी निजी जीवन जो उनका था वो उससे उभरने लगे थे। अब वो श्रमिकों की तरह कार्य करने लगे थे, किसानों की तरह, और बाहर जाकर भी जो है काम ढूँढने लगे थे, क्योंकि चरवाहों के जीवन पर तो औपनिवेशिक सरकार का अधिकार हो चुका था। वे पहले की तरह जीवन नहीं जी सकते थे। जो चरवाहे पहले की तरह जीवन जी रहे थे उनके मवेशी काफ़ी ज़्यादा मर गए थे, उसके बाद वे भूखमरी की स्थिति में चले गए थे। तो हमने ये सारी चीज़ें जो हैं इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर में जान लिए। तो अब जो यह वीडियो है यहीं समाप्त होता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you.